ऐसा हो पति पत्नी का रिश्ता। एक कॉलोनी में एक पार्टी का आयोजन हुआ जिसमें कॉलोनी के सभी शादीशुदा जोड़ों को बुलाया गया। शाम का समय था, सभी लोग अपने ऑफिस से आने के बाद तैयार होकर सीधे पार्टी में पहुंचे। सभी एक दूसरे से मिले, शाम का खाना भी वहीं खाया। फिर एक बुजुर्ग व्यक्ति पार्टी में आए और उन्होंने कहा कि आज हमने ये पार्टी रखी है, ये एक विशेष पार्टी है, आज हम कुछ नया करने वाले हैं। सारा दिन ऐसे ही ऑफिस के चक्कर लगा लगा के निकल जाता है, चलिए आज हम सभी एक गेम खेलते हैं। बुजुर्ग व्यक्ति ने एक वाइट बोर्ड मंगवाया और पार्टी में से एक महिला को चुना। अब उस महिला से कहा कि इस बोर्ड पर बीस नाम ऐसे लिखो जिनसे तुमको प्यार है, जो तुम्हारे अपने हैं। उस महिला ने अपने माँ पिता, पति, बच्चों, संग संबंधियों और पड़ोसियों के नाम लिख दिए। अब वो बुजुर्ग मुस्कुराए और बोले, चलो अब इनमें से ऐसे छह नाम मिटा दो जो तुम्हें कम पसंद है और जिनके बिना तुम आसानी से रह सकती हो। महिला थोड़ी संकुचाई, लेकिन फिर जब बुजुर्ग ने जोर दिया तो लड़की ने अपने पड़ोसियों के नाम मिटा दिए। सारे लोग बड़े ही गौर से ये सब देख रहे थे। अब बुजुर्ग ने महिला से कहा कि चलो इसमें से दस नाम और मिटा दो जिनको तुम कम प्यार करती हो। महिला ने फिर अपने सगे संबंधियों के नाम मिटा दिए। अब बोर्ड पर केवल चार नाम बचे हुए थे, माँ, पिता, पति और बच्चा। सारे लोग दिल थाम के बैठे हुए थे कि सहसा ही बुजुर्ग ने फिर विनती की कि बेटी, इनमें से दो नाम और मिटा दो। अब वो महिला बड़ी ही दुविधा में फंस गई। गेम तो वो महिला खेल रही थी, लेकिन वहाँ उपस्थित सब लोगों की सांस मानो अटकी हुई थी। अब जोर देने पर महिला ने रोते हुए अपने माँ बाप का नाम बोर्ड से मिटा दिया। बोर्ड पर अब केवल दो नाम थे, पति और बच्चा। अब बुजुर्ग ने फिर कहा, शाबाश बेटी, चलो अब इसमें से एक नाम और मिटा दो। वो महिला बड़ी ही असमंजस में फंस गई, लेकिन फिर बुजुर्ग ने हौसला दिलाया कि यह सिर्फ एक गेम है, तुम एक नाम और मिटाओ। महिला आगे बढ़ी और उसने अपने बच्चे का नाम मिटा दिया। अब बोर्ड पर केवल उसके पति का नाम था। अब बुजुर्ग ने उस महिला को वापस अपनी सीट पर बैठने को बोल दिया और अब वह वहाँ बैठे सभी लोगों से बुजुर्ग ने सवाल किया कि ऐसा क्यों हुआ कि केवल पति का ही नाम इस बोर्ड पर रह गया, लेकिन किसी से जवाब नहीं दिया गया। बुजुर्ग ने वापस उस महिला को बुलाया और पूछा कि आपने अपने पति का नाम ही बोर्ड पर क्यों छोड़ा? आपके माता पिता ने आपको जन्म दिया, आपने उनका भी नाम मिटा दिया और जिस बच्चे को आपने अपनी कोख से जन्म दिया उसका भी नाम आपने मिटा दिया, ऐसा क्यों?
महिला बोली, सर मैं अपने माता पिता से बहुत प्यार करती हूँ, लेकिन मेरे माता पिता बूढ़े हो चुके हैं और वो जल्द ही मुझे छोड़कर चले जाएंगे। मैं अपने बेटे से भी प्यार करती हूँ, लेकिन न जाने बड़े होकर वो मेरा साथ देगा या नहीं। लेकिन मेरे पति जब तक मेरे साथ हैं तब तक मेरे प्राणों में प्राण है। मैं उनकी अर्धांगिनी हूँ और वो मेरा आधा शरीर बनकर मेरा साथ देंगे और जीवन भर मेरा हर सुख दुख में साथ देंगे। इसलिए मुझे मेरे पति सबसे अधिक प्रिय हैं। महिला की बात सुनकर सारा माहौल तालियों की गड़गड़ाहट से गूंजने लगा। सभी लोग उस महिला के विचारों की प्रशंसा कर रहे थे। तब बुजुर्ग व्यक्ति ने कहा, ये तो हमने आज गेम खेला है, चलिए गेम की मस्ती अपनी जगह है, लेकिन इस गेम में आपके जीवन की सच्चाई छिपी है। पति और पत्नी एक दूसरे का आधा शरीर होते हैं और एक दूसरे के बिना जीवन बहुत दुष्कर है। इसलिए सभी पति पत्नियों को चाहिए कि एक दूसरे के प्रेम की इज्जत करें और हर सुख दुख में एक दूसरे का साथ निभाएं, तभी विवाह का असली अर्थ सार्थक होगा। दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।